C I E T N C E R T पेश करते हैं दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का सातवां बाब, Khidki Se, सफ़ा तिरपन, सत्रह मई। अब सुबह हो गई है। गुज़िश्ता रात मैं जल्दी सोने चली गई। बहुत अंधेरा था बाहर, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। आज सुबह जब रेलगाड़ी रुकी तो मैं जाग उठी। ये मडगांव था। ये प्लेटफॉर्म पर लगे बोर्ड पर लिखा हुआ था। अप्पा ने कहा कि हम रियासत गोवा से गुजर रहे हैं। हम स्टेशन पर उतरे और कुछ गर्म चाय पी और अपनी पानी की बोतलें भरीं। ट्रेन फिर हरकत में आ गई। बाहर के मंजर को बयान करना मुश्किल है। वो इतना खूबसूरत है, हर तरफ हरियाली ही हरियाली है। सुर्ख मिट्टी के मैदान, हरी हरी फसलें और पेड़ों से ढकी हुई पहाड़ियाँ। कभी कभी छोटे तालाब भी नजर आ जाते हैं। सफ़ा चौवन। और बहुत दूर पहाड़ियों के पीछे पानी दिखाई दे रहा है। मैं फैसला नहीं कर पा रही हूँ कि ये Dariya है या Samundar. हवा में खुनकी है और ये इतनी खुश्क है जैसे कि अहमदाबाद में होती है। रेलगाड़ी एक रेलवे लाइन क्रॉसिंग से गुजरी। क्रॉसिंग के दोनों जानिब लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि रेल गुजर जाए। यहाँ एक नज़ारा है जिसमें रेलवे क्रॉसिंग के दोनों तरफ लोग और गाड़ियाँ मौजूद हैं। लोगों से भरी हुई बसें, मोटर गाड़ियाँ, truck, auto rickshaw, cycle, motorcycle, scooter और यहाँ तक कि तांगे और बैलगाड़ियाँ लोगों और सामान से भरे हुए हैं। कुछ लोग तो अपनी गाड़ियों का इंजन बंद ही नहीं करते, चाहे उन्हें कितनी देर इंतजार करना पड़े। यहाँ बहुत ज्यादा शोर और धुआं है। मैं देखती हूँ कि कुछ लोग रेलवे लाइन क्रॉसिंग की सलाखों के नीचे से जा रहे हैं। ये कितना खतरनाक है। कभी कभी हमारी रेल दूसरी रेल को क्रॉस करती है। उन्नी और मैंने ऐसी ही एक रेल के डब्बों को गिनने की कोशिश की, लेकिन दोनों ही रेलें इतनी तेज रफ्तार से चल रही थीं कि हम हमेशा गड़बड़ा जाते थे। रेल से उमाना ने जो मंजर पहले दिन देखे थे उसमें और दूसरे दिन के मंजर में क्या फर्क था। सफ़ा पचपन। उमाना ने कई तरह की सवारियां रेलवे क्रॉसिंग पर देखीं। उनमें से कौन कौन सी डीजल और पेट्रोल से चलती हैं। रेलवे क्रॉसिंग पर सवारियों से इतना ज्यादा धुआं और शोर शराबा क्यों हो रहा था?
हम मोटर गाड़ियों के शोर को कम करने और पेट्रोल और डीजल की बचत के लिए क्या कर सकते हैं, इस पर तबादला ख्याल कीजिए। गुफ्तगू कीजिए। कभी कभी लोग रेल की पटरियों को पार करते हैं, हालाँकि क्रॉसिंग बंद होती है। तुम इसके बारे में क्या महसूस करते हो? सत्रह मई। मैं अपनी आँखें बंद करके खिड़की के पास बैठी थी। अचानक चलती हुई गाड़ी की आवाज़ तब्दील हो गई। खड खड खड। मैंने अपनी आँखें खोली। अंदाज़ा लगाओ मैंने क्या देखा। हमारी ट्रेन एक बहुत बड़े Dariya को उबूर कर रही थी, एक बहुत लंबे पुल पर। चूँकि वो पुल को उबूर कर रही थी, लिहाजा उसकी आवाज़ बहुत मुख्तलिफ़ लग रही थी। पटरी के नीचे ज़मीन तो थी ही नहीं, सिर्फ़ पटरियाँ थीं और पानी ही पानी था। मैंने Khidki Se नीचे झांका तो मुझे चक्कर सा आने लगा। Dariya पानी से लबालब भरा हुआ था और उसमें कुछ कश्तियाँ थीं। कुछ माहीगीरों को भी देख सकती थी। किनारों पर मैंने उनको हाथ हिलाकर मुतवज्जे किया। सफ़ा छप्पन। लेकिन मुझे मालूम नहीं कि वो मुझे देख सके या नहीं। यहाँ दो तस्वीरें दी गई हैं। एक तस्वीर में पुल पर मोटर गाड़ियाँ आ जा रही हैं और दूसरी तस्वीर में पुल पर एक रेलगाड़ी जा रही है। हमारे पुल के साथ साथ एक और पुल बसों और मोटरों के लिए बना हुआ था। ये हमारे पुल से मुख्तलिफ़ बना हुआ था। मेरा ख्याल है हमारे वाले पुल के ऊपर से गुजरना ज़्यादा दिलचस्प था। क्या तुमने किसी पुल के बारे में सुना है? कहाँ? क्या तुम कभी किसी पुल से गुजरे हो? कहाँ? पुल किसके ऊपर बना हुआ था? तुमने पुल के नीचे क्या देखा? मालूम करो पुल क्यों तामीर किए जाते हैं। सफ़ा सत्तावन। सत्रह मई। आखिरी कुछ घंटे निहायत पुरजोश और पुरलुत्फ रहे। सुबह के नाश्ते के बाद मैं ऊपर की बर्थ पर चढ़ गई अपने कॉमिक्स पढ़ने के लिए। बाहर बहुत चमकदार धूप थी। अचानक बिल्कुल अंधेरा हो गया और अंदर कुछ खुनकी भी महसूस हो रही थी। मैं खौफ ज़दा थी। फिर रेल में बत्तियाँ जल गईं, लेकिन बाहर बहुत अंधेरा था। किसी ने कहा, हम एक सुरंग में से गुजर रहे हैं। ये पहाड़ों के दरमियान में से गुजरती है।
ऐसा लग रहा था जैसे सुरंग खत्म ही नहीं होगी। तब ही अचानक हम एक बार फिर दिन की रोशनी में थे। बाहर चमकीली धूप थी और हरियाली। रेल ने सुरंग को उबूर कर लिया था। अप्पा ने समझाया कि हम पहाड़ की दूसरी जानिब थे। इसके बाद हम चार निस्बतन छोटी सुरंगों से गुजरे। अब मैं सुरंग के अंदर से गुजरने से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही हूँ। यहाँ एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक रेलगाड़ी एक सुरंग के अंदर दाखिल हो रही है। क्या तुम कभी किसी सुरंग से गुजरे हो? तुमने क्या महसूस किया? केरल से गोवा के रास्ते में कुल मिलाकर 2000 पुल और बानवे सुरंगें हैं। तुम क्या सोचते हो, इतनी सुरंगें और पुल क्यों हैं? सफ़ह अट्ठावन। जब उमाना की रेलगाड़ी पुल के ऊपर से गुजर रही थी तो उमाना ने जो कुछ पुल के नीचे देखा था, उसे तसव्वुर करो और अपनी कॉपी में उसका नक्शा खींचो। तसव्वुर करो कि अगर रास्ते में कोई सुरंग और पुल न होते तो उमाना की रेलगाड़ी ने पहाड़ों और दरियाओं को कैसे पार किया होता। सत्रह मई। अब सेपहर का वक्त है। दोपहर के खाने में हमने इडली और वड़ा खाया, जो हमने उडुपी स्टेशन से ख़रीदा था। हमने कुछ केले भी ख़रीदे थे। वो बहुत छोटे और बहुत ही लजीज थे। बाहर का मंजर एक बार फिर तब्दील हो गया था। अब हम बहुत सारे नारियल के दरख्त देख सकते थे और हर तरफ़ हरे भरे खेत। अम्मा कहती हैं कि धान के खेत हैं। घर और गाँव बहुत मुख्तलिफ़ लग रहे हैं। लोगों के लिबास भी जैसे हम अहमदाबाद में देखते हैं, उससे बहुत मुख्तलिफ़ दिखाई दे रहे हैं। ज़्यादातर लोग सफ़ेद या क्रीम रंग की धोतियाँ और साड़ियाँ ज़ेब-तन किए हुए हैं। बहुत से लोग जो अहमदाबाद से हमारे साथ थे, उतर चुके थे। कुछ लोग मुख्तलिफ़ स्टेशनों से रेल में सवार भी हुए थे। सुनील का ख़ानदान कोज़ीकोड में उतरेगा। ये छह बजे के करीब आएगा। हमने एक दूसरे के पते ले लिए हैं और अहमदाबाद में मिलने का प्रोग्राम तय कर लिया है। तुम लोग भी सुनील और एन को पसंद करोगे। तुम घर में कौन कौन सी ज़बानें बोलते हो? गुजरात से केरल जाने के रास्ते में उमाना की रेल हमारे मुल्क की मुतअद्दिद रियासतों से होकर गुजरी। मालूम करो और फहरिस्त बनाओ कि उसने कौन कौन सी रियासतों को उबूर किया। क्या तुमने कभी नारियल पानी पिया है? तुम्हें ये कैसा लगा? इस बारे में बातचीत करो।
नारियल के एक दरख्त की तस्वीर बनाओ और क्लास में उसके बारे में तबादला ख़याल करो। सफ़ह उनसठ। मालूम करो कि किस रियासत में ये ज़बानें बोली जाती हैं। यहाँ दो कॉलम दिए गए हैं। एक में ज़बानों के नाम लिखे हैं और दूसरे में जगह खाली है। इस खाली जगह में आपको ये बताना है कि ये कौन कौन सी रियासतों में बोली जाती हैं। मलयालम, कोंकणी, मराठी, गुजराती, कन्नड़। सत्रह मई। अब रात हो गई है। हमने भी सामान बांधना शुरू कर दिया है। रेल तकरीबन तीन घंटे में कोट्टायम पहुंचेगी। यही वो मकाम है जहां हमको उतरना है। आज रात हम लोग वलियम्मा के घर जाएंगे। कल हम बस के ज़रिए अमुम्मा के गांव जाएंगे। हम सब काफ़ी थके हुए हैं। आखिर हम सब दो दिनों से रेल में हैं। किस कदर लंबा सफ़र रहा है ये भी। हमें बहुत मज़ा आया। अब मैं डायरी उठाकर रख दूंगी। मैं दोबारा फिर लिखना शुरू करूंगी जब हम अमुम्मा के घर पहुंच जाएंगे। तुम इन्हें क्या कहकर बुलाते हो? तुम्हारी माँ की बहन को, तुम्हारी माँ की माँ को, यानी वालिदा की वालिदा को, तुम्हारे वालिद की बहन को, तुम्हारे वालिद की वालिदा को। उस्ताद के लिए मुख्तलिफ़ रियासतों की ज़बानों, लिबास, ग़िज़ा और ज़मीन के बारे में मालूमात इकट्ठी करने में बच्चों की मदद करें। वालिदा की बड़ी बहन को मलयालम में वलियम्मा और वालिदा की वालिदा को अमुम्मा कहा जाता है। अभी आप सुन रहे थे दर्जा चार की दरसी किताब हमारे Aas Pass का सातवां बाब। आवाज़ मोइनुल हसन नियाज़ी।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.